दोस्तों, ये video ode to the west wind का सेकंड पार्ट है। अगर आपने पहला पार्ट नहीं देखा है तो आप ऊपर आई बटन पर क्लिक करके चेक कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हम सेकंड स्टैंजा को। तो सेकंड स्टैंजा शुरू होता है दाउ ऑन हुज स्ट्रीम। तो आगे फिर से PB Shelley again west wind को एड्रेस करते हैं। अगेन एपिस्ट्रॉफी से ये स्टैंजा शुरू होता है, दाउ ऑन हुज स्ट्रीम। तो शैली ने कहा है वेस्ट विंड को एड्रेस करते हुए, mid the steep skies commotion. तो इस वेस्ट विंड जिसकी स्टीम की वजह से ऊंचे फैले आसमान में, स्टीप का मतलब है फैले हुए, स्काई मतलब आसमान और कमोशन का मतलब है, कमोशन का मतलब है हलचल। स्टीप स्काई आप यहाँ देखेंगे एस का रिपीटेशन है, तो यहाँ एलिटरेशन का भी यूज किया गया है। Loose clouds like earth's decaying leaves are shed. तो जो क्लाउड्स हैं वो लूज से हो गए हैं इस हलचल की वजह से। वेस्ट विंड क्योंकि अब ऊपर पहुंच चुकी है और वहाँ काफ़ी हलचल हो रही है, तो जो क्लाउड्स हैं वो लूज से हो गए हैं, जैसे कि डिकेइंग लीव्स हो जो कि बिखर कर कहीं गिर गए हो। अब यहाँ स्मेली का भी यूज किया गया है क्योंकि जो ये लूज क्लाउड्स हैं इन्हें अर्थ में जो डिकेइंग लीव्स है उनसे कंपेयर किया गया है और एल का रिपीटेशन किया है, यहाँ एलिट्रेशन का भी यूज है। अब देखेंगे लूज लाइक लीव्स, इस तरह से एल का रिपीटेशन किया गया है, तो यहाँ एलिट्रेशन का भी यूज है। Shook from the tangled boughs of heaven and ocean. तो इस वेस्ट विंड के ऊपर जाने की वजह से कुछ जो क्लाउड्स हैं जो कि डिकेइंग लीव्स की तरह हैं वो शूक हो गए, यानी कि हिलकर नीचे गिर गए। और वो गिरे कहाँ से हैं? वो हेवन और ओशन के बाउ से, बाउ का मतलब है ब्रांच से नीचे गिर गए, जो कि टेंगल्ड है। टेंगल्ड का मतलब उलझे हुए हैं। अब दोस्तों मैं सोचता हूँ कि आपको जो पोइटिक Metre है यहीं पर मैं आपको क्लियर कर देता हूँ पोइटिक Metre. तो देखिए जो पहली लाइन है, thou on whose stream mid the steep skies commotion, इसमें अगर आप पेयर बनाएंगे सिलेबल का तो दाउ ऑन पहला पेयर है, हुज स्ट्रीम ये दूसरा पेयर है, मिड the ये थर्ड पेयर है, स्टीप स्काइज ये फोर्थ पेयर है, फिर कमोशन में थ्री सिलेबल्स होते हैं। मीन्स इस जो लाइन में, इस लाइन में आयम्बिक पेंटामीटर हो सकता था, लेकिन कमोशन में एक, एक सिलेबल ज़्यादा होने की वजह से ये आयम्बिक पेंटामीटर नहीं है। फिर सेकंड देखिए, लूज क्लाउड्स, लूज क्लाउड्स पहला पेयर, लाइक अर्थ्स ये दूसरा पेयर है, डिकेइंग इसमें तीन सिलेबल है, डीके इंग लीव्स ये एक साथ हो सकता है, उसके बाद आर शेड। तो ये जो सेकंड लाइन है ये करेक्टली आयम्बिक पेंटामीटर है क्योंकि इसमें पांच पेयर्स बनते हैं।
Shook from the tangled bough of heaven and ocean. तो इसमें अगर हम पेयर बनाए तो शुक फ्रॉम पहला है, द टैंग दूसरा, लिड बाउ तीसरा, ऑफ हेव चौथा, एन एंड पांचवा और ओशन में दो सिलेबल है तो ये एक और पेयर है। तो यहाँ है iambic hexameter. Angels of rain and lightning. तो आगे पीबी शैली कहते हैं कि ये जो क्लाउड्स हैं ये क्लाउड्स एंजल्स की तरह है। यहाँ मेटाफोरिकल कंपैरिजन है, क्लाउड्स को एंजल्स कहा है जो कि रेन और लाइटनिंग से भरे हुए हैं। There are spread on the blue surface of thine airy surge. और ये जो क्लाउड्स हैं ये हमारी ब्लू सरफेस में, नीले आसमान पर, एयरी सर्ज पर, यानी कि एयरी मतलब है एक एयर यानी कि हवा, और सर्ज का मतलब है यहाँ पर मूवमेंट। तो ये मूवमेंट करते हुए तुम्हारे ब्लू सरफेस पर फैले हुए हैं। Like the bright hair uplifted from the head, जैसे कि चमकदार बाल जो हैं वो सर पर उठे हुए होते, ऊपर उठे हुए होते हैं। तो यहाँ हमें सिमिली भी देखने को मिलता है क्योंकि यहाँ लाइक का यूज किया गया है। ऑफ सम फियर्स मेनाड, तो यहाँ पीबी शैली ने मेनाड के बारे में बात करी है। मेनाड्स जो कि फीमेल फॉलोअर्स थी डायनेसिस की, the Greek god of wine जिन्हें कहा जाता है। तो जो ये ब्राइट हेयर है जो कि अपलिफ्टेड हुए, ये मीनार्स के हेयर हैं, ये काफ़ी फियर्स है, थोड़े डरावने से हैं। Even from the dim verge of horizon to the zenith height. तो तुम्हारे ये जो क्लाउड्स हैं ये इतने ऊपर उठ चुके हैं कि ये डिम वर्ज से, यानी कि कोई धुंधली चीज़ से, धुंधली जो कगार है डाउन साइड से ही ऊपर की तरफ, होराइजन के नीचे से ऊपर जेनिथ हाइट यानी कि बहुत ऊंचाई तक, the locks of approaching storm, ये वहाँ तक अप्रोच करते हैं जहाँ तक तूफान आता है। लॉक्स का मतलब क्या है, फिर से वो हेयर की तरफ इंडिकेट कर रहे हैं। दाउ डर्ज, और फिर तुम एक गीत गाती हो, एक शोक भरा गीत। ऑफ द डाइंग ईयर, और किसका गीत गाती हो, इस गुजरते हुए साल का। पीबी शैली ने इस ओड को 25 अक्टूबर 1819 को लिखा था, तो मैं भी ये उसी साल की बात कर रहे हैं। To which this closing night will be the dome of vast sepulchre. तो ये जो शोक भरा गीत है जिसके लिए ये जो शाम है, क्लोजिंग नाइट है, ये किसकी तरह हो गई है, ये हो गई है dome of a vast sepulchre की तरह। डोम का मतलब है एक क्लोज्ड राउंड शेप किसी बिल्डिंग का, और सेपल्कर का मतलब होता है कोई ग्रेव टाइप में। तो ये जो शोक गीत है ये dome of a vast sepulchre की तरह हो गई है। और यहाँ एक और मेटाफोर का यूज किया गया है क्योंकि ये जो क्लोजिंग नाइट है इसे डोम ऑफ वास्ट सेपल्कर से कंपेयर किया गया है।
Vaulted with all thy congregated might. तो वॉल्टेड का मतलब है रूफ जो कि राउंड शेप में हो, दाई का मतलब है तुम्हारी, कॉन्ग्रीगेटेड का मतलब है इकट्ठा होना और माइट का मतलब है पावर। तो तुम्हारी सारी पावर को एक ऐसे कमरे में, एक ऐसे कमरे में कैद किया गया है जो कि राउंड शेप में, जिसकी जो छत है वो राउंड शेप में है। Of vapours from whose solid atmosphere black rain and fire and hail will burst, O hear. और जिसके इकट्ठा होने से वेपर्स के और एक सॉलिड एटमॉस्फेयर क्रिएट होगा जिससे ब्लैक रेन होगी, फायर होगी और हेलिंग होगी। ये सब बस्ट हो सकता है, मीन्स फट सकता है। ओ हेयर मीन्स सुनो। और फिर से यहाँ पीबी शैली ने इसे एपिस्ट्रोफी से एंड किया है सेकंड स्टेंजा।